अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, इंडियन Indian Embassy की तरफ से कुछ अनाउंसमेंट कुवैत में किया गया है। कुवैत में 8000 लोगों प्रवासियों को निकाला जाएगा। एमओआई की तरफ से कुछ नए अभियान चलाए गए हैं। तो इस वीडियो में सारा कुछ डिटेल आपको बताऊंगा, तो वीडियो मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको कुवैत की हर एक जानकारी आपको मिल सके। तो सबसे पहले सोचते हैं साथियों, हम लोग बात कर लेते हैं कि वहाँ पे जो वहाँ पे Indian Embassy की तरफ से क्या अनाउंसमेंट किया गया है। तो दोस्तों, Indian Embassy के जो एम्बेसडर है सीबी जॉर्ज, उन्होंने कुछ दिन पहले बताया था कि मैंने कोरोना वैक्सीन की वैक्सीन ली थी, दोनों डोज दोनों डोज लेने के बाद मैं अभी कुछ दिन मैंने मैं अभी स्वैब टेस्ट करवाया, तो स्वैब टेस्ट करवाने के बाद उनका कोरोना जो है वो पॉजिटिव आया है। तो ये उन्होंने ये भी कहा कि मैंने बनाए गए नियमों का सारा नियमों का मैंने पालन किया, उसके बावजूद भी मेरा कोरोना पॉजिटिव कैसे है मुझे आज तक मुझे समझ में नहीं आ रहा है। उन्होंने ये भी रिक्वेस्ट किया है कि 10 दिनों के अंदर उस उन, मेरे संपर्क में जो भी आया है जाके वो कोरोना का जांच करवाएं ताकि आप इससे बच सकें। तो साथियों, वहाँ पे ये अजीब घटना घटी है क्योंकि वहाँ पे वैक्सीन लेने के बाद वहाँ पे ये बहुत ही कम केस आता है कि कोरोना पॉजिटिव हो जाता है, पर स्वैब टेस्ट होने के बाद वहाँ पर उनका केस जो है वो पॉजिटिव आया हुआ है। अगली खबर साथियों आ रही है आ रही दोस्तों बताना चाहूँगा, अल असीमा जो है वो वहाँ की एक गवर्नर है, उन्होंने अनाउंसमेंट किया है, जारी किया है कि बनीद अलगार में, सार्क में, जिबला में और अल अल मिरकब में अंदर जितने भी वहाँ पे बैचलर लोग जो हैं वो जो जो कि बनाया गया नियमों का, हेल्थ रेगुलेशन का जिन्होंने पालन पालन नहीं किया है, जो भी किराए के घर में वहाँ पे रह रहे, बिल्डिंगों में रह रहे, सभी को खाली करने का निर्देश दिया गया है। जो भी बिल्डिंग के मालिक है सभी को बोला गया है कि अभी अपने जितने भी वहाँ लोग वहाँ पे आपने रखा हुआ है सभी को वहाँ पे जल्द से जल्द खाली करवाइए, क्योंकि उन लोगों को बार बार वार्निंग दी गई थी कि बनाए गए नियमों का पालन कीजिए, उसके बावजूद भी जितने बैचलर लोग ले थे सभी उसका उल्लंघन कर रहे थे, जिसके बाद ये निर्णय लिया गया है। तो अल असीमा जो गवर्नर जो है इस शर्त सख्त निर्देश देते हुए ये कहा है कि जल्द से जल्द सभी लोगों को खाली करवाई जाए। अगली खबर साथियों जो आ रही मेजर फराज अल जुबी के तरफ से आ रही है। उन्होंने ये कहा है कि कुवैत के अंदर अब कोई भी वहाँ पे लॉकडाउन या कर्फ्यू वगैरह नहीं लगाया जाएगा। यदि कोरोना वायरस के केस यदि बढ़ते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वहाँ पे सिक्योरिटी को वहाँ पे तैनात किया जाएगा ताकि इनको इनका की कंट्रोल किया जा सके, लोगों को जो उल्लंघन करते उल्लंघन ना किया ना कर सके। और उन्होंने ये भी उन्होंने ये भी कहा है कि यदि लॉकडाउन लगाने की नौबत यदि आ भी गई तो ज़्यादा से ज़्यादा रात में लगाई जाएगी, जो रात रात के वक्त से लगेगा 10 बजे के बाद से और सुबह 5 बजे तक रहेगा। तो पर उन्होंने ये भी कहा है कि यदि कोई उल्लंघन करता है सिक्योरिटी को बढ़ाया जाएगा ताकि लोग लोगों को इसको बारे में बताया जा सके।
अगली खबर साथियों आ रही, बताना चाहूँगा साथियों वहाँ के मेजर फराज अल साहब ने यह भी निर्देश दिया है कि वहाँ पे दस मॉलों को दस मॉलों को दोस्तों वहाँ पे जो बड़े बड़े मॉल है हेल्थ रेगुलेशन की तरफ से वहाँ पे टीमों को तैनात किया गया है, जो कि 27 जून से आपको लोगों को पता होगा कि वहाँ पे जो अनवैक्सीनेटेड पीपल है उनको वहाँ पे एंट्री नहीं दी जाएगी। इस तरह के बहुत सारे मॉलों को चुना गया है जिनमें से जो भी लोग वहाँ पे एंट्री अब करेंगे उनको वहाँ पे एंट्री नहीं दी जाएगी। और जो जो मॉल यदि उसका उल्लंघन करता है तो मॉल के खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी और मॉल को भी बंद किया जा सकता है, ऐसा उन्होंने ये निर्देश जारी कर दिया है। तो साथियों यदि आप लोग ये सोच रहे थे कि बिना वैक्सीन के यदि आप रह लोगे तो बिना वैक्सीन के आप नहीं रह पाओगे, आपको किसी भी कीमत पर वैक्सीन वहाँ पे लेना ही पड़ेगा। तो ये कुछ खबर थी साथियों जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर।